नमस्कार दोस्तों, ये आंकड़ा किसी और का नहीं, मोदी सरकार का था। और जानते हैं क्या आंकड़ा था कि प्रवर्तन निदेशालय यानी जांच एजेंसीज ने पिछले 8 सालों में 3010 बार रेड मारी और उनमें से सजा मिली 0.5% से भी कम लोगों को, सिर्फ 23 लोगों को सजा मिली। यह आंकड़ा किसी और का नहीं था, संसद के अंदर मोदी सरकार के अंदर जो एमओएस थे, minister of state finance Pankaj Chaudhary का अपना यह आंकड़ा था। मगर क्या आप जानते हैं मोदी सरकार अपने ही इस आंकड़े से पलट गई। उनके मंत्री हैं piyush goyal, जब विपक्ष ने उनके सामने यह तथ्य रखा, क्या आप जानते हैं कि मोदी सरकार के ये मंत्री कहने लग गए कि विपक्ष के नेता झूठ ना बोलें। आपसे बाकायदा शिवसेना की सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने सवाल पूछे थे और उनमें आपके अपने मंत्री ने आंकड़े दिए थे। अब इन आंकड़ों से मोदी सरकार पलट रही है। दोस्तों,
ना कोई ताकत, ना कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आजाद हैं तेरे।
मैं आपको बतलाना चाहूंगा, कल राज्यसभा में sanjay singh ने यह सवाल उठाया, मगर आप जानते हैं sanjay singh को न सिर्फ झूठा बताया गया बल्कि उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के जो सभापति हैं जगदीप धनखड़, उनसे भी sanjay singh को संरक्षण नहीं मिला। उल्टा उन्होंने यह तक कह दिया कि सांसद लोग बगैर तथ्यों के कोई बयान ना दे, मैं उसे बर्दाश्त नहीं करूंगा और इसके परिणाम होंगे। मैं फिर बता दूं, ये जो जानकारी है कि 310 बार रेड मारी गई, जिनमें से सिर्फ 23 लोगों को सजा हुई, यानी 0.5% से भी कम, यह आंकड़ा मोदी सरकार का है और इसे झुटला कोई और नहीं, खुद मोदी सरकार के मंत्री और माननीय उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़। मैं चाहूंगा कि किस तरह से sanjay singh ने अपनी ये बात रखी, हाथ कंगन को आरसी क्या। sanjay singh ये बात क्यों रख रहे थे मैं आपको बतलाऊंगा, मगर सुनिए उनका बयान।
ED का इस्तेमाल करके पिछले 8 वर्षों में 3000 छापे विपक्ष के नेताओं पे मारे गए और मात्र 23 लोगों को ED कन्विक्ट कर पाई, मात्र 0.5%, 0.5%। सर, मैं सर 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 ये बिल्कुल ठीक बात नहीं है sir. Sir,
Honorable members, one of the members is on legs.
sir,
Honorable members, please take your seat.
मैं ये कह रहा हूं sir, ये ED
Please, please. First.
20,000 करोड़ का घोटाला करने वाले Nirav Modi के खिलाफ क्यों चुप रहती है?
Take your seat.
ये ED 10,000 Crore.
Take your seat. Just make your point.
Sir, उनको आपने अलाउ किया, मुझे ना अलाउ करें, मैं वैसे ही बोलूंगा, बगैर पेपर के बोलूंगा।
Make your point. Make your point.
अब इसी में अगर
No point in 0 hour.
sir, सर, यहां इस सदन में प्रियंका चतुर्वेदी जी मौजूद हैं, उनके जवाब में सरकार ने यह बताया कि 3000 छापे ED के द्वारा मारे गए और मात्र 23 लोगों को कन्विक्ट किया गया। मेरा इनसे सवाल यह है कि ये ED और CBI 20,000 करोड़ के लुटेरे नीरव मोदी पे कार्रवाई नहीं करती, विजय माल्या पे कार्रवाई नहीं करती, नितिन संदेसरा पे कार्रवाई नहीं करती, ललित मोदी पे कार्रवाई नहीं करती, रेड्डी ब्रदर्स पे कार्रवाई नहीं करती, येदियुरप्पा पे कार्रवाई नहीं करती, व्यापम घोटाले पे कार्रवाई नहीं करती, जितने भ्रष्टाचारी आपसे जुड़े हुए हैं उन पे कार्रवाई नहीं करते। sanjay raut जी यहां बैठे हैं, 100 दिन जेल में रहे। मनीष सिसोदिया के घर पे आपने 14 घंटे छापेमारी की, सत्येंद्र जैन को आपने जेल में रखा है, अरविंद केजरीवाल पे छापे मारते हैं, सारे मंत्रियों पे छापे मारते हैं, बंद करके सबको जेल में डाल दीजिए। दादागिरी से अगर देश चलाना चाहते हैं, तानाशाही से चलाना चाहते हैं, सबको जेल में डाल दीजिए sir, बंद कर दीजिए विपक्ष।
Take your seat, take, point well taken.
100 दिन रह के आए sir Sanjay Raut,
Point well taken. Take your seat.
100 दिन रह के आए, बाद में कह दिया इलीगल है, बाद में कह दिया illegal sir.
Take your seat. Please, please.
Sanjay Singh की बौखलाहट को आप समझ सकते हैं दोस्तों, क्योंकि यह ना भूलें कि aam aadmi party के जो मंत्री हैं सत्येंद्र जैन, वो जेल में है इस वक्त। मगर वो जिक्र कर रहे हैं sanjay raut का भी, वो जिक्र कर रहे हैं अनिल देशमुख का भी जिन्हें हाल ही में बेल मिल गई है, वो जिक्र कर रहे हैं nawab malik का भी। यानी कि विपक्ष के नेताओं को खत्म करने, लगातार उन पर दबिश डालने की कोशिश की जा रही है। sanjay singh ने सिर्फ सरकारी आंकड़ों का हवाला दिया था, मगर piyush goyal उन्हें झूठा बता रहे हैं। सबसे पहले मैं चाहूंगा कि आप piyush goyal की इस गलत बयानी को सुने, फिर मैं आपके सामने आंकड़े लाऊंगा। दोस्तों सुनिए,
This has become a very regular practice of shoot and scoot. You just make any allegations. You just make
One, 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 one second, one second, please, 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 please. Honorable member, would you please take a seat?
तो सुना आपने दोस्तों। अब मैं आपको दिखलाने वाला हूं वो आंकड़ा जिससे मोदी सरकार की पोल खुल रही है। आपके सामने दोस्तों संसद के अंदर यानी राज्यसभा के अंदर यह सवाल पूछे थे प्रियंका चतुर्वेदी, और मैं चाहूंगा कि आप सवाल नंबर ए और सवाल नंबर ई पर गौर कीजिए। सवाल number A, whether Enforcement Directorate raids have gone up 90% after 2014। सवाल सीधा है कि क्या प्रवर्तन निदेशालय के रेट जो हैं वो 90% बढ़ गए हैं। और अब ई पर आते हैं, उन्होंने पूछा था, the case registered under Prevention of Money Laundering Act 2002 since 2014 and number of people convicted under PMLA।
यह पूछा गया कि यह बताइए कि कितने केसेस रजिस्टर हुए और कितने लोगों को सजा मिली। दोस्तों, अब मैं बतलाना चाहता हूं कि संसद के अंदर मोदी सरकार ने क्या बयान दिया था। आपके स्क्रीन पर बयान का वो हिस्सा जिसमें सरकार खुद कह रही है कि 3010 रेड मारे प्रवर्तन निदेशालय यानी जांच एजेंसीज में, और उनमें से सिर्फ 23 लोगों को सजा मिली। कहा क्या गया है, अंग्रेजी में मैं पढ़ूंगा और फिर मैं उसका हिंदी में अनुवाद करूंगा। कहा गया है, In order to dispose off of pending investigations in old cases and to complete investigation in new cases in time-bound manner under PMLA, 3010 searches were conducted during the last 8 years, which resulted in attachment of rupees 99,356 crores. Complaint in 888 cases and conviction of 23 accused persons. आगे, confiscation of proceeds of crime to the tune of 869 crores. इसमें कई आंकड़े हैं दोस्तों। sanjay singh ने जो कहा उसमें कुछ गलत नहीं था। sanjay singh ने क्या कहा, 3010 सर्चेस की रेड मारी ED ने, खुद सरकार ये बात कह रही है। sanjay singh ने कहा 23 लोगों को सजा मिली, यह sanjay singh का आंकड़ा है, यही बात सरकार ने कही। यही नहीं, यह कहा गया सरकार के अपने जवाब में 99,356 करोड़ रुपए जब्त किए गए, मगर अपराध कितने पैसे का पाया गया, 869 करोड़ 31 लाख रुपए। यह सब सरकार के जवाब में है दोस्तों। अब मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, संसद के अंदर झूठ कौन बोल रहा है, sanjay singh यानी विपक्ष या फिर piyush goyal? मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि प्रियंका चतुर्वेदी, शिवसेना की प्रियंका चतुर्वेदी जिन्होंने यह सवाल पूछा था, वो भी इस पर हैरत जतला रही हैं। उन्होंने खुद कहा है अपने इस ट्वीट में कि भाई ये सवाल तो मैंने पूछा था, ये तथ्य है, ये हवा हवाई नहीं है, ये कल्पना नहीं है, तो फिर सरकार इसे गलत क्यों साबित कर रही है? मगर आप जानते हैं सबसे बड़ी त्रासदी यह थी कि उपराष्ट्रपति यानी राज्यसभा के जो सभापति हैं जगदीप धनखड़, उन्हें संरक्षण देना चाहिए था sanjay singh को, sanjay singh के बयान को, मगर उन्होंने उल्टा यह कह दिया कि सांसदों को बगैर तथ्यों के कोई बात नहीं कहनी चाहिए। यहां पर जगदीप धनखड़ साहब को साफ तौर पर कायदे से कहना चाहिए था कि piyush goyal जी, आप अपनी सरकार के बयान से क्यों पलट रहे हैं? उल्टा उन्होंने sanjay singh को लताड़ लगा दी। मैं चाहूंगा आप जगदीप धनखड़ की इस बात को सुनिए, सुनिए।
We cannot allow any member to give out facts that are not substantiated and that constitutes a very serious breach of privilege.
I am very particular about it, whether it is this side or this side. Anything being spoken in this house cannot be in figure. It has to be indicated with precision, with sanctity, and with ownership.
अब आप बताइए, जगदीप धनखड़ यहां जो बात कह रहे हैं वहां लताड़ किसको लगाई जा रही है? क्योंकि विपक्ष ने तो तथ्यों पर यह बात कही थी, तो आखिर सरकार इससे क्यों मुंह मोड़ रही है? यह कहीं ना कहीं दोस्तों चलन हो गया है सरकार का कि जो तथ्य होते हैं, आपके अपने तथ्य होते हैं, उससे ही आप मुड़ जाते हैं। आपने देखा किस तरह से piyush goyal गलत बयानी कर रहे थे और फिर विपक्ष ने उन्हें कटघरे में रखा। piyush goyal कह रहे थे कि विपक्ष ही झूठ बोल रहा है, जबकि sanjay singh ने अपनी बात तथ्यों पर रखी। मगर आप जानते हैं सबसे आपत्तिजनक दो बातें रहीं। सबसे पहली बात जगदीप धनखड़ साहब का अपना रवैया, और दूसरी बात इंडियन एक्सप्रेस की यह रिपोर्ट। इंडियन एक्सप्रेस की इस पूरी रिपोर्ट में विपक्ष पर दोष मढ़ा जा रहा है। कायदे से इंडियन एक्सप्रेस को आईना दिखाना चाहिए था जगदीप धनखड़ साहब को, piyush goyal को, मगर जो अखबार यह दावा करता है कि वो शौर्य की पत्रकारिता करते हैं, जर्नलिज्म ऑफ करेज करते हैं, वही सरकार के सामने नतमस्तक हो गए हैं। यह मेरे लिए बहुत दुखद लम्हा है दोस्तों, क्योंकि आप जानते हैं मैं सिर्फ इंडियन एक्सप्रेस पढ़ा करता था, मगर उन्होंने भी सरकार के सामने घुटने टेक दिए हैं। तो एक तरफ जगदीप धनखड़ साहब का रवैया, दूसरी तरफ इंडियन एक्सप्रेस की कायरता, और तीसरी तरफ piyush goyal की गलत बयानी। मैं आज आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, संसद के अंदर विपक्ष सवाल ना उठाए तो क्या करे? आज मैं आपको एक और वीडियो दिखाना चाहता हूं दोस्तों। लोकसभा के अंदर Congress के एक सांसद जो हैं वो प्रधानमंत्री narendra modi को याद दिला रहे थे कि उन्होंने डॉलर के बारे में क्या कहा था जब वो मुख्यमंत्री हुआ करते थे। आप देखिए लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं ओम बिरला किस तरह से बर्ताव कर रहे हैं Congress के सांसद के साथ। यह नजारा देखिए, मैं इस पर कुछ नहीं कहूंगा दोस्तों। मैंने अभी अभी आपको जगदीप धनखड़ साहब के रवैये की बात की, अब देखिए लोकसभा के अध्यक्ष महोदय क्या कर रहे हैं।
आप इससे संबंधित प्रश्न पूछे।
यही प्रश्न है सर, यही प्रश्न है सर।
आप किसी प्रश्न, एक मिनट प्लीज बैठिए, एक मिनट बैठिए, आप एक मिनट बैठिए, एक मिनट बैठिए।
स्पीकर सर, आप इंटरप्शन मत कर सकते सर।
Please sit down, please sit down, please sit down, please, please sit down, please. एक तो माननीय सदस्यगण, आप सदन के नेता हैं, सदस्यों को ये समझा दो, कभी स्पीकर पर टिप्पणी करके ये नहीं कहे कि आप इंटरफेरेंस नहीं कीजिए, ये मेरा अधिकार है, समझ गए ना आज के बाद।
मेरे पास अधिकार है, दो, कभी नहीं होगा ऐसा। सुन लिए मान्य सदस्य, सबको बता रहा हूं, आप प्रश्न से पूछो, प्रश्न के संबंधित किसी प्रश्न काल में किसी के स्टेटमेंट को कोट करने की आवश्यकता, प्रश्न पूछो, जवाब माननीय मंत्री जी देंगे।
ऐसा नहीं कर रहे, इनका हिंदी थोड़ा कमजोरी है, कहते सर आप मुझे मौका दो सर, आपसे मौका मांग रहे हैं सर,
ना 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 ना, हिंदी में बोले थे, इंग्लिश में भी नहीं बोले,
आपसे मौका मांग रहे हैं सर, मौका मांगने का समय कोई
ऑन रिकॉर्ड है।
मौका सर बोले।
हाँ पूछो आप, आपका अधिकार है, सबको मौका देता हूं मैं,
स्पीकर सर, मैं आपका मेंबर हूं, मुझे कुछ दिक्कत हो गए तो मुझे रक्षा करने का आपका रिस्पांसिबिलिटी है,
पूरी रक्षा करेंगे, पूरी रक्षा करेंगे।
क्योंकि मैं छोटे गांव से चुनकर इतना दूर आया, आपके ऊपर बहुत उम्मीद लेकर आए हम, तो हमें रक्षा करना आपका जिम्मेदारी है सर।
क्या कहा जाए इसके बारे में दोस्तों? आज आपके सामने कुछ तथ्य रखना जरूरी है दोस्तों, और एक बार फिर वो तथ्य क्या है? एक लोकतंत्र के अंदर विपक्ष का यह कर्तव्य होता है कि वो सरकार को हमेशा कटघरे में रखे, सरकार को हमेशा जवाबदेह बनाए। पत्रकार का कर्तव्य होता है कि वो सरकार से हमेशा सवाल करे, ताकतवर से हमेशा सवाल करे। और सरकार का कर्तव्य होता है कि वो सवालों के जवाब दे। लोकसभा के अध्यक्ष हों या राज्यसभा के सभापति यानी कि उपराष्ट्रपति, इनका कर्तव्य होता है सांसदों के साथ पूरे निष्पक्षता के साथ बर्ताव करें, उन्हें संरक्षण दें, सच को प्रोटेक्शन दें, सच को संरक्षण दें। यह काम होता है सभापति महोदय का, लोकसभा अध्यक्ष का। यह मैं आप पे छोड़ता हूं। मैंने आपको जगदीप धनखड़ साहब का बयान भी सुनाया, मैंने आपको लोकसभा अध्यक्ष का बयान भी सुनाया। यह फैसला आप करें, क्या आप उनके रवैये को जायज मानते हैं? क्या इसे निष्पक्ष माना जा सकता है? मैं इस पर कुछ नहीं कहूंगा, यह फैसला आप कीजिए दोस्तों। मगर कल जो राज्यसभा में हुआ वो लोकसभा के इतिहास में एक बहुत ही दुखद दिन माना जाएगा। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि लोकसभा के इतिहास का एक काला पन्ना था, क्योंकि पिछले 8 सालों में न जाने कितने पन्ने स्याह हो चुके हैं दोस्तों, और वो तमाम तथ्य मैं आप तक लाता रहूंगा और लाता रहा हूं। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।